तो माय डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A. 3rd ईयर के फिफ्थ सेमेस्टर के हिंदी के फर्स्ट पेपर के most important topics and syllabus के बारे में। तो जिन जिन भी स्टूडेंट को आने वाले दिनों में B.A. फिफ्थ यानी कि B.A. पंचम सेमेस्टर की परीक्षा देनी है आने वाले दिनों में, उनके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है, क्योंकि आपको हिंदी का तो पेपर देना ही देना पड़ेगा और हिंदी के दो पेपर होंगे, चाहे जो भी सब्जेक्ट हो हर सब्जेक्ट के दो पेपर होंगे B.A. 3rd ईयर में। चाहे हिंदी हो तो उसके दो पेपर होंगे, फर्स्ट पेपर सेकेंड, राजनीति शास्त्र है तो उसके दो पेपर होंगे फर्स्ट सेकेंड, सोशोलॉजी होगा तो उसके भी दो पेपर होंगे फर्स्ट सेकेंड। इसी तरह हर सब्जेक्ट के दो पेपर होंगे। तो हिंदी का फर्स्ट पेपर का सिलेबस है वो हम आपको बताने वाले हैं कि फर्स्ट पेपर में हिंदी के कौन-कौन से टॉपिक्स है, कहाँ-कहाँ से प्रश्न आएंगे, आपको क्या तैयार करना पड़ेगा, उसकी जानकारी तो होनी चाहिए ना आपको, तो वो हम आपको बताने वाले हैं। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और ये B.A. फाइनल वर्ष वालों के लिए जो अंतिम वर्ष के छात्र हैं फिफ्थ सेमेस्टर के, ठीक है, ओके। चलिए प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, वर्ष आपका थर्ड ईयर है, सेमेस्टर फिफ्थ है और सब्जेक्ट हिंदी, प्रश्न पत्र का नाम साहित्य शास्त्र और हिंदी आलोचना है। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे साहित्य शास्त्र और हिंदी आलोचना से जुड़े होंगे, ठीक है। तो हर सब्जेक्ट, जितने भी सब्जेक्ट होते हैं, हर सब्जेक्ट आठ यूनिट, आठ चैप्टर, आठ टॉपिक्स में डिवाइड होते हैं। आप चाहे यूनिट बोलिए, चाहे टॉपिक्स बोलिए, चाहे आप चैप्टर बोलिए, सब एक ही है। तो चलिए बढ़ते हैं पहले यूनिट की ओर। पहले यूनिट में कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, कहाँ-कहाँ से प्रश्न बन सकते हैं, क्या-क्या है, ये जानते हैं। तो पहले यूनिट में भारतीय काव्यशास्त्र, काव्य का सिंपल सा मतलब होता है नाटक या फिर रचना, ठीक है। तो काव्य प्रयोजन, काव्य प्रयोजन क्या है, ठीक है। काव्य प्रयोजन का अर्थ होता है आंतरिक, ठीक है, प्रेरणा शक्ति, आंतरिक प्रेरणा, ठीक है, आंतरिक प्रेरणा शक्ति। और आप इसको भी बोल सकते हैं और आप ये भी कह सकते हैं कि काव्य का या फिर रचना का उद्देश्य। तो काव्य प्रयोजन का मतलब होता है कविता या फिर काव्य का उद्देश्य अथवा, ठीक है, आंतरिक प्रेरणा शक्ति, ठीक है। तो ये टॉपिक से यहाँ पे क्वेश्चन आएंगे। फिर काव्य लक्षण, काव्य लक्षण मतलब कि काव्य का एक तरीके से मतलब आप लोग समझिए कि रचना या पुस्तक, तो किसी भी सॉरी रचना या फिर आप लोग कह सकते हैं, ठीक है, कविता। तो किसी भी रचना या कविता का लक्षण क्या है, काव्य हेतु क्या है, काव्य का स्वरूप क्या है, काव्य की आत्मा क्या है, ठीक है, यानी शरीर में आप कहें तो उसमें आत्मा क्या है, आपके शरीर मनुष्य में आत्मा क्या है, उसी तरह क्वेश्चन है कि काव्य की आत्मा क्या है, ठीक है, काव्य का स्वरूप कैसा, उसका रूप कैसा है, लक्षण क्या है, प्रयोजन क्या है, ये टॉपिक्स से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, तो इनको आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा, ठीक है। काव्य प्रयोजन, काव्य लक्षण, काव्य स्वरूप और काव्य की आत्मा, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं फर्स्ट यूनिट से जुड़े, ठीक है। तो अभी आपको हम सिर्फ टॉपिक्स बता रहे हैं और बता रहे हैं कि यहाँ से प्रश्न आएंगे और आने वाले दिनों में हम आपको और भी अच्छे से आपको क्वेश्चन आंसर दोनों प्रस्तुत करेंगे। अभी तो सिर्फ आपको सिलेबस और टॉपिक्स कवर करा रहे हैं कि भैया यहाँ यहाँ से प्रश्न बनेंगे और ये है टॉपिक्स, ये है आपका लेसन, ठीक है, ताकि आपको बेसिक जानकारी हो सके।
सेकेंड नंबर यूनिट में आपको देखने को मिलेंगे भारतीय काव्य सिद्धांत, यानी कि भारतीय जो काव्य है, यानी कि जो रचनाएँ हैं, कविताएँ हैं, उनका सिद्धांत के बारे में। तो भैया कोई भी रचना होती है, कोई भी कविता होती है, ठीक है, उसमें अलंकार पाया जा सकता है, ठीक है। तो अलंकार सिद्धांत क्या है, रीत सिद्धांत क्या है, जो आप रस पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, दसवीं बारहवीं और फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में, यानी कि फर्स्ट बी ए फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में, या फिर बारहवीं क्लास में, तो वही रस है, ठीक है। रस सिद्धांत क्या है, अलंकार क्या है, और ध्वनि, ध्वनि यानी कि जिसको आवाज़ बोलते हैं उसका सिद्धांत क्या है, ठीक है, वक्रोक्त सिद्धांत क्या है और चित्त सिद्धांत क्या है। तो ये हैं सेकेंड यूनिट के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जहाँ से प्रश्न बनेंगे, ठीक है। अब अगला यूनिट है कि साहित्य शास्त्रीय अवधारणाएं। तो साहित्य जो शास्त्रीय अवधारणाएं हैं उसमें काव्य का रूप, यानी कि कोई भी रचना तो उसका रूप क्या है भाई, रूप क्या है, उसका आकार क्या है, ठीक है, गुण उसके अंदर क्या क्वालिटी है उस कविता के अंदर, शब्द शक्ति यानी कि जो काव्य में जो शब्द हैं, जो वर्ड हैं, उनके पावर क्या है, काव्य यानी कि जो रचना है उसमें कुछ दोष भी होंगे, ठीक है, तो उन दोष के बारे में क्वेश्चन फंसेंगे। तो ये हैं थर्ड नंबर यूनिट से मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। अब अगला यूनिट जो फोर्थ है वो नाट्यशास्त्र से है, और नाट्यशास्त्र में आपको भारतीय नाट्यशास्त्र का सामान्य परिचय तैयार करना पड़ेगा, उसका अभिनय ये इंपॉर्टेंट है, रूपक, कथा, नायिका, रंगमंचीय विशेषताएं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं फोर्थ नंबर यूनिट से, जहाँ से प्रश्न बनेंगे, ठीक है। ये सब पिछले वर्षों में यहाँ से प्रश्न आए हैं, उसी के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, ओके। अगला फिफ्थ नंबर यूनिट है कि पाश्चात्य काव्यशास्त्र। पाश्चात्य काव्यशास्त्र में अरस्तु जो कि प्रमुख कवि हैं, विद्वान हैं, इनके अनुकरण सिद्धांत क्या है और विरेचन सिद्धांत क्या है, ये आपको लिखना है। कॉलरिज के कल्पना और कैटेंसी सिद्धांत क्या है, ठीक है, ये आपको लिखना पड़ेगा। और एक और है वर्ड्सवर्थ का काव्य भाषा सिद्धांत क्या है और रिचर्ड्स का संप्रेषण सिद्धांत क्या है, टी एस इला इलियट का निर्व्यक्तित्व सिद्धांत क्या है, ठीक है। ये प्रमुख विद्वान और प्रमुख कवि हैं, ठीक है, और इनके जो सिद्धांत हैं उनके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। तो ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है फिफ्थ नंबर यूनिट पे, ठीक है। उसके बाद आ जाएंगे हम सिक्स नंबर यूनिट में। सिक्स नंबर यूनिट में आपको हिंदी आलोचना का इतिहास, यानी कि अब आपको आलोचना, अभी तक तो आपको साहित्य शास्त्र से जुड़े क्वेश्चन थे, अब आपको देखने को मिलेंगे आलोचना से जुड़े क्वेश्चन। तो हिंदी आलोचना का इतिहास कब शुरुआत हुआ, कैसे, ठीक है, इसकी शुरुआत हुई, कैसे कैसे विकास हुआ, ठीक है, तो उसी के बारे में लिखना हिंदी आलोचना का इतिहास तथा सैद्धांतिकी के बारे में। तो हिंदी आलोचना का विकास लिखना कि कब से शुरुआत हुआ, इसका विकास दिन प्रतिदिन कैसे हुआ, और विकास होते होते आज syllabus में आ गया है। आज आप लोग सब्जेक्ट के रूप में हिंदी के सब्जेक्ट के रूप में इसके टॉपिक्स पढ़ते हैं हिंदी आलोचना के बारे में, ठीक है। तो इसका विकास कैसे कैसे हुआ इसके बारे में लिखना है। उसके बाद सैद्धांतिक आलोचना और स्वच्छंदतावादी आलोचना, मार्क्सवादी आलोचना, मनोविश्लेषणवादी आलोचना, तो ये टॉपिक्स है जहाँ से प्रश्न आपकी परीक्षा में बनेंगे, ठीक है। तो इनको नोट कर लीजिए। उसके बाद समीक्षा की विचारधाराएँ, ठीक है, समीक्षा की विचारधारा में नई समीक्षा क्या है, यहाँ से प्रश्न बनेंगे। उसके बाद नवशास्त्रवाद क्या है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। यथार्थवाद क्या है, अभिजात्यवाद और नव अभिजात्यवाद, ये शब्द जो सुन रहे हैं ये आप शायद पहली बार ही सुन रहे होंगे, ठीक है। इससे पहले आपने बारहवीं और दसवीं या फिर B A first year second year में ना सुना होगा, ठीक है। तो यहाँ से प्रश्न बनेंगे। यहाँ पर आपको कबीर दास, तुलसीदास, रहीम दास या फिर तुल, ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये सब नहीं आएगा यहाँ पर, ठीक है। ये हिंदी है, यहाँ पर आपको काव्यशास्त्र और आलोचना से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि सब्जेक्ट तो हिंदी है लेकिन प्रश्न पत्र का जो नाम है वो साहित्य शास्त्र और आलोचना है, ठीक है। कलावाद क्या है, बिंबवाद क्या है, प्रतीकवाद क्या है, संरचनावाद तथा उत्तर संरचनावाद क्या है, विखंडन क्या है, इन सभी टॉपिक से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे क्योंकि आप सभी के सब्जेक्ट में लेसन है, ठीक है। उसके बाद अगला जो यूनिट है उसमें आलोचक एवं आलोचना दृष्टि, यानी कि कुछ आलोचक हैं और उनकी कुछ रचनाएं हैं, ठीक है, किस दृष्टि से उन्होंने उन्होंने आलोचना को माना है उसके बारे में प्रश्न बनेंगे। जैसे कि रामचंद्र शुक्ल जी जो प्रमुख विद्वान हैं, प्रमुख कवि हैं, लेखक हैं, तो इनकी आलोचना दृष्टि यानी कि आलोचना वाली दृष्टि या नज़रिया किस प्रकार रहा है, ठीक है। काव्य में लोकमंगल किस प्रकार से इन्होंने इसको देखा है, प्रेमचंद्र ने साहित्यिक का उद्देश्य किस प्रकार बताया है, प्रसाद जी यानी जयशंकर प्रसाद जी ने छायावाद और यथार्थवाद के बारे में क्या कहा है या फिर किस प्रकार वर्णन किया है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने आधुनिक साहित्य और नई मान्यताओं के बारे में क्या बताया है, किस प्रकार वर्णन किया है, इनकी नज़रिया क्या रहा, क्या दृष्टि रही है, ठीक है। ये आलोचक हैं और ये आलोचना है उनकी, ठीक है, किस प्रकार आलोचना की है। उसके बाद डॉक्टर नगेंद्र जी ने मेरी साहित्यिक मान्यताएं, इसको किस प्रकार इन्होंने आलोचना की दृष्टि से इसको देखा है। रामविलास शर्मा तुलसी साहित्य में सीमांत विरोधी मूल्य। उसके बाद नाम वर सिंह कहानी नई और पुरानी आलोचना के बारे में इनकी क्या दृष्टि है, क्या नज़रिया है। मुक्तबोध की नई कविता का आत्मसंघर्ष, तो इनका क्या नज़रिया है, इनकी क्या आलोचना है या दृष्टि है मुक्तबोध जी की नई कविता का आत्मसंघर्ष को लेकर, ठीक है। तो ये आपको देखने को मिलेंगे जो यूनिट नंबर आपका एट है, एट नंबर यूनिट में, ठीक है। तो यहाँ से आपको इस प्रकार के जो रचनाकार कवि हैं उनको उनसे क्वेश्चन आएंगे और उन्होंने आलोचना को किस दृष्टि से देखा है, किस प्रकार से उसको बताया है, वो आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से प्रश्न आएंगे। तो इस तरह पूरे के पूरे यहाँ पर यूनिट समाप्त होता है। इन्हीं आठ यूनिट से संबंधित आपकी परीक्षा में प्रश्न आएंगे।
और इन आठ यूनिट से अलग कुछ भी नहीं आएगा, यही सब आपको तैयार करना है। और आने वाले दिनों में हमारी जो वीडियोज आएंगी उसमें इन सभी syllabus से, इन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक से कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं और कौन-कौन से क्वेश्चन पिछले वर्षों में पूछे गए हैं और इस बार आपकी परीक्षा 2024-25 के सेशन में, 26 के सेशन में आने वाले हैं, ठीक है, उनके बारे में बताएंगे और उसका उत्तर भी प्रस्तुत करेंगे। फिर हमारी महासंग्राम वीडियोज़ चलेंगी हर सब्जेक्ट की, जिसमें से सारे क्वेश्चन वही आएंगे, वही हम आपको बताएंगे जो परीक्षा में पिछले पिछले वर्षों में पूछे जा चुके हैं और आने की संभावना होगी, ठीक है। उसके बाद महासंग्राम रिवीजन वीडियो चलेगी। इसी प्रकार हम आपकी हर सब्जेक्ट की तैयारी विधिवत तरीके से करा देंगे और साथ-साथ में आपको नोट्स भी देंगे, क्वेश्चन भी देंगे। जैसे कि पूरा पूरा syllabus अगर आपको चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम व्हाट्सएप का लिंक दिया गया है, उससे ज्वाइन होने के बाद आप हमें मैसेज कर दीजिएगा जिस भी सब्जेक्ट का आपको syllabus चाहिए तो हम आपको तुरंत के तुरंत सेंड कर देंगे। और बाकी हमारी जब क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो चलेगी तो उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी होंगे और साथ-साथ में उसका उत्तर भी होगा और उसकी जो पूरी पूरी पीडीएफ है नोट्स वाली वो भी आपको मिलेगी। और पिछले साल में जो क्वेश्चन, जो पिछले साल जो पेपर हुए हैं वो मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर को भी सॉल्व कराएंगे, ठीक है, ताकि आपको पता चल सके कि यहाँ किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कैसे क्वेश्चन आते हैं और इन्हीं syllabus से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपकी भी परीक्षा में। तो इसी प्रकार आपको ध्यान देना है, ये टॉपिक्स हैं, इनसे जुड़े आपको जो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जिनकी तैयारी आपको शुरू कर देना है। बाकी दो तीन बार वीडियो देखेंगे तभी आपको ये पूरी तरह समझ में आ जाएगा। एक दो बार वीडियो देखने से नहीं आएगा समझ में, वरना एक ही दो बार एग्ज़ाम की तैयारी लोग करें और एग्ज़ाम देने चले जाएं, अच्छे काफ़ी नंबर ले आएँ, ठीक है। तो इसलिए बोलता हूँ कि कम से कम तीन से चार बार वीडियो देखें ताकि आपको अच्छे समझ में आपके दिमाग में बैठ जाए, ठीक है। अगर आप लोग सोचें एक ही बार पढ़ने से या फिर एक ही बार तैयारी करने से, ठीक है, आ, एक ही दिन पढ़ने से या फिर एक ही दिन तैयारी करने से अगर सब हो जाता तो ये पूरा पूरा साल का जो syllabus है, पूरा जो क्लासेस चलती है बेकार है, ठीक है। एक ही वर्ष में सारे सेमेस्टर करा दिए जाए, सारे first year second year third year सब काम खत्म, एक ही वर्ष में बीए कंप्लीट हो जाए, तो इस तरह नहीं होता है कोई भी हो। और जो नियम है और इसी नियम के हिसाब से आपका माइंड भी काम करता है ताकि आप लोग एक ही बार में सब चीज़ें ना प्रिपेयर कर पाएँ, ठीक है, धीरे धीरे करें। तो इस प्रकार तैयारी कर लीजिएगा। बाकी कोई त्रुटि हो तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हैं। और ये आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछे। और हाँ, इसी चैनल पे आपको हर सब्जेक्ट की जो हमारी syllabus की क्लासेज होंगी वो आपको मिल ही जाएंगी और साथ साथ में आने वाले दिनों में वीडियो आपकी महासंग्राम मिलेंगी। बाकी कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछें। मिले एक और मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो में। जय हिंद।